बाबा गुल्ली और रॉड पानी में एक एक करके कूच जाते हैं और एक नई दुनिया में निकलते हैं बाबा देखते हैं कि इविल नन ने बुल्ली और फॉन को बांच दिया है और इविल नन ने अपने गर के चारो तरफ मौस्टर खड़े किये हैं अपने घर के रखवाली के लिए ये सब देखके रोड बहुत गुसा जाता है और बोलता है बाबा में जाके एक एक करके सारे मॉंस्टर को मार दूंगा और बुल्ली सौन को बचा लूंगा तभी बाबा बोलते हैं नहीं रोड हम ऐसे गुल्ली सौन को नहीं बचा पाएंगे हमें वहाँ चलके लड़ना होगा एविल नन से ये बोलके बाबा रोड और गुल्ली एविल नन के घर के तरफ जाने लगते हैं और तभी मॉंस्टर बाबा रोड और गुल्ली को अपने तरफ आते देख लेते हैं ये देखके मॉंस्टर बाबा रोड और गुल्ली के तरफ जाने लगते हैं मॉंस्टर बाबा गुल्ली और रोड को पकड़ लेते हैं और एविल नन के पास ले जाते हैं ये देखके एविल नन बहुत खुश हो जाती है और बोलती है आज मैं सब को पका के खाऊंगी और तभी बाबा एविल नन पर हमला करते हैं लेकिन एविल नन को कुछ नहीं होता है क्यूंकि बाबा की सक्तिया इस दुनिया में काम ही नहीं करती है ये देखके गुली और रोड बहुत डर जाते हैं और तभी इविल नन बाबा को चाटा मारती है बाबा दूर जाके गिरते हैं इविल नन मॉंस्टर से बोलती है जाओ उस बाबा को पकड़ के ले आओ मेरे पास आज उस बाबा को मार के सारी सक्तिया अपने पास ले लूंग गुली रोड ये देखके बहुत डर जाते हैं इविल One बाबा को भी बाद देती है और इविल One मॉश्टर से कहती है जाओ उन दोनों बच्चे को भी पकड़ के ले आओ उनको भी बाद देंगे और फिर सबको पका के खाएंगे मॉस्टर गुल्ली और रोड को पकलने के लिए जाते हैं मॉस्टर गुल्ली को पकल लेते हैं और जैसे ही मॉस्टर रोड को पकलने की कोसिस करते हैं रोड तुरंट मॉस्टर को फ्रीज कर देता है और फिर रोड एक एक करके दोनों मॉंस्टर को फिरीज कर देता है ये देखके एविल नन बहुत गुसा जाती है और एविल नन जैसे ही रोड के तरफ आती है रोड तुरंट एविल नन को भी फिरीज कर देता है और रोड गुल्ली से बोलता है हमें जल्दी से बाबा बुली और सौन की रसी खोलना होगा गुली और रोड जल्दी जल्दी से बाबा सौन और बुली के रसी खोल देते हैं और रोड बाबा से बोलता है बाबा हमें जल्दी यहां से भागना होगा क्यूंकि evil nun और monster जादा देर तक फ्रिज नहीं रह सकते हैं ये सुनके बाबा कहते हैं ठीक है फिर हमें जल्दी यहां से चलना होगा बाबा गुली बुली सौन और और वहां से भागने लगते हैं और उदर evil nun और monster बर्फ को तोड़ देते हैं और तभी Evil Lan पीछे से गूली बुली को बहुत तेज से चाटा मारती है गुली बुली दूर जाके गिरते हैं यह देखके बाबा बहुत गुसा जाते हैं और बाबा तुरंट एक्स्रीम मोड में आ जाते हैं और फिर बाबा एक एक करके दोनों मॉंस्टर को मार देते हैं बाबा रोट से कहते हैं रोट तुम जल्दी से इविल नन को फ्रीज करो रोट इविल नन को फ्रीज कर देता है बाबा इविल नन को अपनी बिजली से जला देते हैं